नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे Giriraj पत्रिका, जो कि हिमाचल प्रदेश की साप्ताहिक पत्रिका। देखिए, Giriraj पत्रिका डिस्कस करेंगे, हिमाचल प्रदेश की साप्ताहिक पत्रिका है और दिसंबर महीने का Giriraj पत्रिका का ये फर्स्ट पार्ट है। इससे पहले प्रीवियस जितने भी मंथ हुए हैं उन सभी का हर एक एडिशन जो है, हर एक पार्ट जो है हम डिस्कस कर चुके हैं। तो आज दिसंबर महीने के पहले पार्ट से जो है डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। डेफिनेटली जितने भी आने वाले एग्जाम्स हैं आपके उनमें हेल्प मिलेगी, जैसे कि पहले भी जो है वो हेल्प मिलती रही है। कोई भी exam उठा के देख लेना, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प यहाँ से मिलने वाली है। क्वेश्चन नंबर वन देखें, बोलते हैं in which of the following district largest solar power project will be setup. तो ये अभी बात कही गई कि हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर पावर प्रोजेक्ट जो है वो स्थापित किया जाएगा। जो आज़ादी के बाद का सबसे बड़ा सोलर पावर प्रोजेक्ट होगा वो ऊना जिले में स्थापित किया जाएगा। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। Giriraj पत्रिका में पहले ही पेज पर जो था वो बड़े बड़े अक्षरों पर ये बात लिखी गई थी, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थोड़ा सा बन जाता है, क्योंकि हिमाचल प्रदेश कहता है कि हम जो है वो ग्रीन एनर्जी स्टेट जो है वो खुद को बनाएंगे। ग्रीन स्टेट बनाने की बात कहता है तो ये ज़रूरी है कि इस तरह के प्रोजेक्ट आएँ जहाँ पर सोलर एनर्जी को बढ़ावा दिया जाए और युवाओं को भी जो है प्रोत्साहन थोड़ा सा मिले, रोजगार मिले। साथ में ही इसी आर्टिकल में बात की गई थी पीजीआई सैटेलाइट सेंटर की। पीजीआई सैटेलाइट सेंटर जो है वो कहाँ पर स्थित है? ये जो है ये भी ऊना में ही जो है वो स्थित है। ऊना में जो है वो ड्रग बल्क पार्क भी जो है वो स्थित है। जो बल्क ड्रग पार्क है वो भी ऊना में ही जो है वो स्थित है। और आपने ध्यान रखना है कि ऊना में जो है वो बल्क ड्रग पार्क है ना, वो भी एक इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि उसके लिए भी धनराशि मिल रही है तो उसका काम भी धीरे धीरे चल रहा है। अभी एक और क्वेश्चन ऊना के बारे में बेसिक क्वेश्चंस बन जाते हैं, जैसे कि जैसे कि ऊना की गठन कब हुआ था? 1972 में गठन हुआ था। ऊना की ऊना शहर की नींव किसने रखी गई थी? ऊना शहर की नींव बाबा कलाधारी जी के द्वारा जो था वो रखी गई थी। एक और क्वेश्चन बन जाता है कि ऊना जो प्रेजेंट टाइम में आप देखते हैं, प्रेजेंट टाइम में ऊना जो है वो इसमें कितने विधानसभा क्षेत्र जो है वो आते हैं? तो पाँच विधानसभा का एक क्षेत्र यहाँ पर आते हैं। और एक बार नायब तहसीलदार के मेंस के exam में पूछा गया था, एनटी के मेंस के exam में, कि सबसे ज़्यादा जो सिख पॉपुलेशन है ना वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? तो सबसे ज़्यादा सिख पॉपुलेशन जो है वो ऊना ज़िले में है। ये पूछा गया था एनटी के exam में उस टाइम, जब एनटी का मेंस का exam जो था ना वो एमसीक्यू बेस्ड होता था, तब पूछा गया था कभी। तो ये आपने सारे क्वेश्चन यहाँ से ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी यहीं से रिलेट करेगा। बोलते हैं Nishad Kumar bagged a gold medal in Asian Games 2023 in which of the following sports. तो बोलते हैं कि निषाद कुमार ने अभी हाल फिलहाल में जो है वो एशियाई पैरा गेम्स 2023 में जो है वो स्वर्ण पदक जो है वो जीता है। तो ये कौन से खेल से जो है वो जुड़े हुए हैं, किस खेल से ये संबंधित हैं? मुख्यमंत्री के साथ मुलाकात की, मुख्यमंत्री ने इनको सम्मानित किया, तभी जो है ये Giriraj पत्रिका में आया था। तो अगर हम बात करते हैं कि निषाद कुमार जो है वो कौन से खेल से जुड़े हुए हैं, तो ये देखो पैरा पैरा गेम्स में इन्होंने गोल्ड मेडल जीतकर इंडिया के लिए लाया, गोल्ड मेडल जीत इंडिया के लिए जीत कर लाया। तो ये जो है वो ऊंची ऊंची जो कूद होती है ना, हाई जंप जो होता है, उससे ये संबंध रखते हैं। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ऊंची कूद यानी कि हाई जंप से जो है ये संबंध रखते हैं। तो मुख्यमंत्री के साथ मुलाकात की तभी जो है वो ये चर्चा में आया था। अभी कंडक्टर के exam में भी यहाँ से क्वेश्चन बना था। क्या क्वेश्चन बना था कि कि ये जो एशियाई पैरा गेम्स हुई थी चाइना में, इसमें इंडिया इसमें इंडिया ने कितने मेडल जीते थे? तो 111 मेडल इंडिया जीत कर लाया था, हमने पहले भी पढ़ा है।
ये मेडल टैली इस तरह से है कि 29 इंडिया ने गोल्ड मेडल जो है वो जीते हैं, ये आपने ज़रूर ध्यान रखना है। जिनमें से एक तो निषाद कुमार का है जो हिमाचल के ऊना डिस्ट्रिक्ट से संबंध रखते हैं और ऊना डिस्ट्रिक्ट से ये संबंध रखते हैं, ये भी ध्यान रखें। और सिल्वर मेडल की बात करते हैं तो 31 सिल्वर मेडल जो है वो इंडिया ने यहाँ पर जीते। और अगर ब्रॉन्ज मेडल की बात करते हैं तो 51 ब्रॉन्ज मेडल जो था वो इंडिया ने यहाँ पर जीते। तो इस तरह से जो है वो इंडिया अलग अलग श्रेणी में जो है वो अलग अलग अवार्ड जो है वो जीत कर यहाँ पर लाया। इससे पहले जो था वो एशियन गेम्स हुई थी। एशियन गेम्स और एशियन पैरा गेम्स ये दोनों अलग हैं ना, इनमें आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। तो एशियन गेम्स की अगर हम बात करते हैं ना तो नॉर्मल जो एथलीट्स होते हैं वो खेलते हैं, परंतु जो एथलीट्स थोड़े से हैंडीकैप्ड होते हैं, मतलब जो पूरी तरह से सक्षम नहीं होते, उनके लिए ये एशियन पैरा गेम्स हैं। और एशियन पैरा गेम्स में 111 मेडल जीत कर इंडिया लाया था। अगर एशियन गेम्स की बात करते हैं तो वहाँ पर हमने 107 मेडल जो था वो जीते थे। 107 मेडल में से जो था वो 28 हमने गोल्ड मेडल जीते थे और उसके बाद 38 सिल्वर, 41 ब्रॉन्ज मेडल इस तरह से जो था वो जीत कर लाए थे। तो वो मेडल टैली भी आपको जो है वो ध्यान होनी चाहिए दोनों की दोनों। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ से तो क्लियर हो गया आपका। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं। बोलते हैं Himachal Pradesh chief minister Sukhvinder Singh Sukhu inaugurated the Vidya Samiksha Kendra in which district. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने जो है वो क्या किया है, विद्या समीक्षा केंद्र का जो है उद्घाटन किया है, परंतु कौन से डिस्ट्रिक्ट में जो है इस विद्या समीक्षा केंद्र का जो है उद्घाटन किया गया है। तो इसका उद्घाटन शिमला में ही जो है वो किया गया है। शिमला से ही विद्या समीक्षा केंद्र का जो है उद्घाटन किया गया है। अब ये विद्या समीक्षा केंद्र है क्या, इसके बारे में थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। तो देखो हिमाचल प्रदेश के जो स्कूल हैं उनमें जो है वो उनमें जो है वो एक अच्छी क्षमता लाने के लिए, उनमें सुधार लाने के लिए जो है उसको लॉन्च किया गया है। इसमें क्या होगा, इसमें प्रौद्योगिकी, टेक्नोलॉजी और डाटा संचालित जो प्रणाली होगी उस उनसे जो है स्कूलों को लैस किया जाएगा, जिसमें अटेंडेंस होगी, असेसमेंट होगी, एडमिनिस्ट्रेशन हो गया स्कूलों का, एडेप्टिव लर्निंग होगी, लाइव रिपोर्ट होगी, district wise, block wise, individual school की, वो सारी जो है वो अवेलेबल रहेगी। और यहाँ पर ना एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि हिमाचल प्रदेश में ये विद्या समीक्षा केंद्र की शुरुआत करने वाला हिमाचल जो है वो चौथा राज्य बना है पूरे इंडिया में, चौथा राज्य बना है। इससे पहले तीन राज्य जो हैं वो इसको खोल चुके हैं इस तरह के केंद्र। एक गोवा है, एक गुजरात है, एक उत्तराखंड है और चौथा अपना हिमाचल प्रदेश जो है वो यहाँ पर आता है। तो ये भी पता होना चाहिए कि हिमाचल से पहले तीन कौन कौन से स्टेट्स हैं, गोवा है, गुजरात है, उत्तराखंड है, ये है, और अपना जो हिमाचल आता है वो चौथे नंबर पर जो है वो आता है। इस तरह के क्वेश्चन बनेंगे, देखना इस तरह के क्वेश्चन बने हैं पहले भी, जैसे कि अभी गुड गवर्नेंस के ऊपर क्वेश्चन बना था। गुड गवर्नेंस में जो है वो टॉप थ्री के जो था वो डिस्ट्रिक्ट पूछ लिए थे और टॉप थ्री के डिस्ट्रिक्ट पूछे गए थे 2021 के। तो इसमें कांगड़ा, बिलासपुर, ऊना जो है वो 2021 में जो है टॉप थ्री डिस्ट्रिक्ट आ जाते हैं। ये क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड है, इनका पता है कि किसी न किसी exam में पूछे ही जाएंगे, तो इन क्वेश्चंस को गलत करने का कोई सवाल पैदा होना नहीं चाहिए। इनको बड़े डिटेल से आप पढ़ लें, नोट कर लें, बार बार रिवाइज करें। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं। बोलते हैं under Sukhashray Yojana monthly financial assistance of rupees four thousand Will be provided to orphan childrens till the completion of which year. तो बोलते हैं कि ये जो सुखाश्रय योजना सरकार ने चलाई है, सुखाश्रय सुखाश्रय योजना के अंतर्गत जो है वो किस वर्ष की आयु पूर्ण कर होने तक जो है वो अनाथ बच्चों को चार हज़ार रुपया मासिक जो है वो ये मिलता रहेगा वित्तीय सहायता के रूप में। देखो, सुखाश्रय योजना सरकार के द्वारा चलाई गई है और सरकार ने कहा है कि जितने भी अनाथ बच्चे हैं, हर अनाथ बच्चा जो है उसको जो है वो सताईस साल, ट्वेंटी सेवन ईयर्स तक, सताईस साल तक जो है वो क्या होगा, चार हज़ार रुपया प्रति माह मिलता रहेगा। तो option C twenty seven year जो है वो सही आंसर आ जाएगा। किस तरह से भी पूछ सकते हैं कि कितनी, कितना अमाउंट दिया जाएगा पर मंथ, तो ये चार हज़ार रुपया जो है वो यहाँ पर मिलने वाला है। और ये सरकार ने कहा कि जन सहायक और जन समर्पित जो है ये योजना है और, और क्या है, अनाथ बच्चों के लिए चलाई गई है। सरकार तत्पर है कि सरकार जो है वो बच्चों के लिए कुछ करे। इस तरह से पूरी बातें कही गई जो इम्पोर्टेंट नहीं है, परंतु चार हज़ार रुपया सत्ताईस ईयर्स ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। हमने पहले क्या पढ़ा था, हमने क्वेश्चन पढ़ा था कि मुख्यमंत्री सुखाश्रय सहायता कोष जो है वो कितनी धनराशि से जो है वो स्थापित किया गया है, तो वो 101 करोड़ से जो है वो स्थापित किया गया है। कितनी? 101 करोड़ से जो है ये मुख्यमंत्री जो मुख्यमंत्री सुखाश्रय सहायता कोष है ये स्थापित किया गया है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखें जी क्या बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं what percentage of subsidy is given to farmers on ponds to promote fish farming. तो बोलते हैं मछली पालन को बढ़ावा देने के लिए किसानों को तालाब पर कितना प्रतिशत उपदान जो है वो दिया जाएगा। सरकार कहती है कि भाई हम क्या करेंगे, देखो हम जो है वो इस तरह से करेंगे कि लोगों को रोजगार मिल सके, लोग घर में बैठकर रोजगार कर सकें, लोग किसी भी तरह से जो है वो रोजगार के सोर्सेज जो है वो उत्पन्न कर सके। तो सरकार कहती है कि हम मछली पालन को बढ़ावा देना चाहते हैं। यहाँ से क्या होगा, किसानों को तालाब का निर्माण करने के लिए जो है वो अस्सी परसेंट सब्सिडी हम देंगे, अस्सी परसेंट उपदान जो है वो दिया जाएगा। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। तो तालाब निर्माण के ऊपर जो है ये सरकार देने की बात कहती है। इसी के तरह इसी के लिए सरकार कहती है कि हमने किसान खुशहाल करने के, किसान को खुशहाल करने के लिए योजना चलाई है, क्योंकि किसान खुशहाल है तो प्रदेश खुशहाल है। तो हिम उन्नति योजना की बात की जाती है कि हिम उन्नति योजना हमने चलाई है। इस योजना के तहत जो है वो दूध, सब्जियों और फलों और अन्य नकदी फसलों को जो है इनको खरीदने के लिए क्लस्टर जो है वो बनाए जाएंगे। ये सरकार कहती है कि हमने इस तरह से हिम उन्नति योजना चलाई है। हिमाचल प्रदेश कृषि अभियांत्रिकी उप मशीन के अंतर्गत जो है वो ट्रैक्टर हो गया, पावर वीडर हो गया, ऐसे उपकरण देने के लिए भी जो है वो किसान को जो है, किसान को जो है अनुदान देने की कोशिश सरकार कर रही है। और कृषि बागवानी योग्य भूमि के नुकसान पर मुआवजे को जो है वो सरकार ने तीन हज़ार छः सौ पंद्रह रुपया प्रति बीघा से बढ़ाकर जो है दस हज़ार रुपया जो है वो कर दिया है। तो ये भी एक बेसिक चीज, बेसिक सा क्वेश्चन है ये कि सरकार ने कृषि बागवानी योग्य भूमि का अगर नुकसान होता है तो उसमें मुआवजा सरकार देती है। पहले देती थी तीन हज़ार छः सौ पंद्रह रुपया प्रति बीघा, अब देती है दस हज़ार रुपया प्रति बीघा। ये भी यहाँ पर नोट करने लायक है कि कितना रुपया सरकार देती थी, कितना रुपया अब देगी, कितनी परसेंट सब्सिडी कहाँ पर दी जाती है। अगला क्वेश्चन देखें जी, क्या बोलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, ये भी गिरिराज में आया था। बोलते हैं यहाँ पर in how many districts has the Himachal Pradesh sub tropical horticulture irrigation and value adoption, जिसको एच पी शिवा योजना कहा गया, जिसको एच पी शिवा का नाम दिया गया। बोलते हैं ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया है, परंतु कितने डिस्ट्रिक्टों में स्टार्ट किया गया है। मान लो आप exam देने गए हैं और पूछ लिया गया हिमाचल एच पी शिवा योजना का exam, कुछ भी करके घुमा फिरा के कुछ भी पूछ ले गए, तो एच पी यानी कि Himachal Pradesh, S stand for sub tropical, H stand for horticulture, I stand for irrigation, V stand for value और ए स्टैंड फॉर एडिशन। तो ये आपने ध्यान रखना। हिमाचल के सात ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जहां पर ये योजना चलाने की बात कही गई है। ऑप्शन बी सही आंसर है। अब ये सात ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जहां पर योजना चलाने की बात कही गई है, तो जब तक डिटेल से नहीं समझेंगे ना तब तक इन सात डिस्ट्रिक्ट का कोई मतलब नहीं रह जाता। तो क्या क्या आपको याद रखना है, आपने ध्यान रखना है कि हिमाचल प्रदेश सरकार जो है वो केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने जो है सरकार को एक हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए की जो है ये उष्णकटिबंधीय बागवानी सिंचाई और मूल्यवर्धन जो एच पी सिवाई योजना है ना, इस परियोजना की मंजूरी दे दी है। इसमें ए एशियाई डेवलपमेंट बैंक जो ए डी बी है ना, एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है वो सहायता करेगा। एशियन डेवलपमेंट बैंक इस परियोजना के लिए एक हज़ार छत्तीस करोड़ रुपया देगा। एक हज़ार छत्तीस करोड़ रुपया ए डी बी के द्वारा दिया जाएगा और बाकी की राशि जो है ना वो राज्य को यानी कि हिमाचल प्रदेश को खुद से खर्च करनी होगी। ये भी ध्यान रखें कि एच पी सी बाई योजना में कौन सा आ, कौन सी कौन सा इंस्टीट्यूशन जो है वो सहायता कर रहा है। मैंने पहले भी बहुत बार गिरिराज पत्रिका में बताया है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है। और आपने सात डिस्ट्रिक्टों के नाम ध्यान रखना है। इसमें पहला कांगड़ा, दूसरा बिलासपुर, तीसरा हमीरपुर, चौथा ऊना, पांचवा मंडी, छठा सोलन और सातवां सिरमौर, ये आते हैं। इनमें क्या होगा इन जिलों में, इन जिलों में संतरा हो गया, अमरूद हो गया, अनार हो गया और लिच्ची हो गया, लिच्ची के अलावा प्लम हो गया, प्लम के अलावा जापानी फल हो गया, आम आम के फल हो गए और इन इन जो ये जो उष्णकटिबंधीय फल है ना, इनके उत्पादन को जो है वो बढ़ावा दिया जाएगा, ये सरकार कहती है। तो क्या क्या पॉइंट्स आपको नोट करने थे, आपको एशियन डेवलपमेंट बैंक कितना इसका अमाउंट है, सरकार भी केंद्र सरकार के अलावा एशियन डेवलपमेंट बैंक इसमें सहायता करेगा ना, तो एशियन डेवलपमेंट बैंक के अलावा बाकी की जो राशि बच जाती है ना एक हज़ार छत्तीस करोड़ के अलावा, वो स्टेट गवर्नमेंट को खुद से देनी होगी और सात जिलों में चलाने की बात कही गई है। अभी आपको भी थोड़ा सा होमवर्क मिलना चाहिए, ज़रूरी है। एशियन डेवलपमेंट बैंक की बात करते हैं। एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में डिटेल से बताइए, कब इसकी स्थापना हुई थी, कब इसको स्टेबलाइज किया गया था, कहाँ पर इसका हेडक्वार्टर जो है वो स्थित है, ये आप जल्दी से कमेंट करके बताइए। अगला क्वेश्चन देखते हैं जी, हमारे पास क्या पूछा गया है। बोलते हैं how much loan will be given to student for technical education at one percent interest. तो बोलते हैं कि सरकार तकनीकी शिक्षा पर विद्यार्थियों को लोन देने की बात कहती है एक परसेंट ब्याज पर, परंतु कितना लोन देगी, मैक्सिमम कितना लोन देने की देगी। हमने पहले क्या डिस्कस किया था, हमने पहले डिस्कस किया था कि कितना परसेंट इंटरेस्ट देने की सरकार बात कहती है, तब हमने एक परसेंट इंटरेस्ट की बात की थी, परंतु अब अमाउंट पूछा गया है। चलिए सोचिए, अगर आपको आंसर आता है, नहीं आता है तो हम बताते हैं।
20 लाख रुपए तक का ऋण देने की बात सरकार कहती है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। 20 लाख रुपए तक का ऋण हम यहाँ पर देंगे। क्या करेंगे? सरकार कहती है कि टेक्निकल एजुकेशन होगी, जैसे आप बी टेक, बी फार्मेसी, इस तरह के I T I, इस तरह के कोई कोर्सेज करते हैं ना, तो उसमें सरकार विद्यार्थियों को एक परसेंट ब्याज पर 20 लाख रुपए तक का ऋण देने की बात कहती है। मुझे लगता है कि लोन के ऊपर इंटरेस्ट रेट आठ नौ इतना इतना बैंकिंग के हिसाब से नौ तो मुझे लगता है एवरेज होगा ही होगा कहीं ना कहीं पर। तो सरकार देखो एक परसेंट के ऊपर दे रही है, यहाँ पर भी सरकार सुविधा देने की बात कह रही है कि हम जो है वो आपको कहीं ना कहीं पर सुविधा जो है वो देंगे। अब होता क्या है ना असल में कि कुछ लोग जो जेन्युइन लोग हैं ना वो इसका फ़ायदा नहीं ले पाते, परंतु जो लोग जो लोग अवेयर हैं, जिन लोगों को कम ज़रूरत है वो फ़ायदा ले जाते हैं। इसमें कुछ शायद इनकम क्राइटेरिया भी इन्होंने रखा होगा बाद में चलकर। सरकार ये कहती है कि शिक्षा में गुणवत्ता लाने के लिए जितने भी सरकारी स्कूल हैं सब में इंग्लिश मीडियम शुरू करने की जो है वो गारंटी सरकार ने पूरी अभी कर दी है। सरकार कहती है कि हर विधानसभा क्षेत्र में जो है वो Rajiv Gandhi day boarding school जो है वो स्थापित किए जाएंगे जल्दी ही। और सरकार कहती है कि दो हज़ार पचास, two zero five zero, दो हज़ार पचास उत्कृष्ट पाठशालाएँ जो हैं वो सरकार स्थापित करेगी। किस तरह की पाठशालाएँ? उत्कृष्ट पाठशालाएँ जो है वो सरकार स्थापित करने की बात कहती है। तो ये कहेंगे, सरकार कहती है कि स्कूलों, स्कूल जो हैं जितने भी सरकारी स्कूल हैं उनको प्रौद्योगिकी एवं डाटा संचालित प्रणाली से उनमें जो है ये लागू की गई है, जो हमने ऊपर पढ़ा भी, तो उस तरह से हम इम्प्लीमेंट भी आगे चलकर करेंगे। बस हमें वही चीज़ें देखनी है जो हमारी exam में हेल्प करेंगी। तो यहाँ से जो जो इम्पोर्टेंट लगता है वो वो आपने नोट भी करते रहना है। अगला क्वेश्चन देखें जी, बोलते हैं यहाँ पर, बोलते हैं writer Yashpal belong to which present district of Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि लेखक यशपाल हिमाचल प्रदेश के किस वर्तमान जिले से संबंधित हैं। इनके ऊपर एक आर्टिकल गिरिराज पत्रिका में आया था। अब देखो यशपाल जी की बात करते हैं तो ये यशपाल जी जो है ना ये कहाँ से संबंध रखते हैं? ये संबंध रखते हैं हमीरपुर जिले से। कहाँ से? हमीरपुर जिले से। कई बार होता है ना exam में कि ऑप्शन ही नहीं होता, तो option D none of these सही आंसर हो जाएगा। हमीरपुर से संबंध रखते हैं तो इनके बारे में कुछ बेसिक बातें जान लेते हैं जो exam में हेल्प कर सकती हैं कहीं ना कहीं पर। थोड़ी सी बेसिक जानकारी जरूर होना ज़रूरी है। अब देखो इनके बारे में जब ये साहित्य से जुड़े हुए थे ना तो इनके इनसे जुड़ी हुई पत्रिकाएं इंपॉर्टेंट है। इन्होंने एक विप्लव पत्रिका जो था वो स्टार्ट की थी, मासिक पत्रिका होती थी विप्लव करके, ये आपने ध्यान रखना है। विप्लव करके जो है एक पत्रिका होती थी और ये पत्रिका जो था वो 1938 में जो था वो स्टार्ट की गई थी, ये आपने ध्यान रखना। 1938 में ये पत्रिका स्टार्ट की गई थी और आपने ध्यान रखना है कि इसमें जो है वो भारतीय समस्याओं का हल करने के लिए जो है वो ये लेख लिखते थे। ये लिखते थे कि क्रांति की ज़रूरत कब होती है, क्रांति की आवश्यकता उस समय होती है जब प्रचलित जो व्यवस्था है, चाहे वो सामाजिक व्यवस्था हो, राजनीतिक व्यवस्था हो, धार्मिक व्यवस्था हो या आर्थिक व्यवस्था हो, जब पूरी तरह से वो दूषित हो जाती है ना, जब पूरी तरह से वो दूषित हो जाती है तब वो क्रांति की आवश्यकता जो है वो होती है। उसके द्वारा भलाई की अपेक्षा बुराई अधिक होती है। ये भी साथ में ये लिखते हैं, जहाँ बुराई की प्रधानता है वहाँ सुधार किसी काम का नहीं है। ये भी वो जो था वो पत्रिका में लिखते थे। तो उस टाइम के सिनेरियो को देखते हुए जो था ये लिखते थे और बहुत ज़्यादा और बहुत अच्छा लिखते थे।
देखो, यशपाल जब कॉलेज में पढ़ते थे ना तो इन ये इन ये प्रभाव में आए, जैसे कि सरदार भगत सिंह हो गए, चंद्रशेखर हो गए, जब उन लोगों को फांसी दे दी गई, उनकी मृत्यु हो गई, तो उसके बाद जो था ना, इनको हिंदुस्तान जो हिंदुस्तान सोशलिस्टिक डेमोक्रेटिक आर्मी एक होती थी, इसका कमांडर जो था वो इनको बनाया गया था। फिर बाद में चलकर अलग अलग सिनेरियो हुए, इनके द्वारा विप्लव नाम एक हिंदी में जो था वो पत्रिका चलाई गई, बागी पत्रिका भी इनके द्वारा चलाई गई थी, बागी पत्रिका जो था वो उर्दू में चलाई गई थी, ये भी ध्यान रखना है कि बागी पत्रिका उर्दू में चलाई गई थी। तो ये पत्रिकाएं भी exam में पूछी जा सकती हैं कि किसके द्वारा ये चलाई गई थी, तो आपको पता होना चाहिए कि किसके द्वारा चलाई गई थी। हिमाचल से है यशपाल, तो हिमाचल से आपको पता होना चाहिए कि इनके द्वारा चलाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है नेक्स्ट क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या है, बोलते हैं यहाँ पर what was the theme of World AIDS Day 2023। तो ये एड्स डे क्यों चर्चा में आया, क्यों गिरिराज पत्रिका में आया, वो भी हम आपको बताएंगे। पहले जानते हैं कि इसकी थीम क्या थी एड्स डे की रखी गई। इसकी थीम थी लेट लेट कम्युनिटीज लीड। मैं दो तीन बार इससे पहले दो तीन बार इससे पहले बता चुका हूँ। अब देखो हुआ इस तरह से कि हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जो है ना, उन्होंने लेट कम्युनिटीज़ लीड को करके जो है इस विषय को लेकर जो था वो राज्य स्तरीय विश्व एड्स दिवस की समारोह जो मनाया, उसकी अध्यक्षता जो था वो इन्होंने की। तो ये आपने ध्यान रखना है कि अध्यक्षता की गई तभी गिरिराज पत्रिका में आया, फिर इसी के बारे में बताई गई चीज़ें। तो वर्ल्ड एड्स डे मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? दिसंबर महीने में मनाया जाता है, एक दिसंबर को जो है ये मनाया जाता है। और इसमें इसमें आपने इसकी थीम ज़रूर ध्यान रखनी है, लेट कम्युनिटीज़ लीड करके इसकी थीम है और एक दिसंबर को ये मनाया जाता है। बस यही क्वेश्चन पूछा जाएगा अगर पूछा गया एड्स डे से रिलेटेड, तो ये क्वेश्चन आपने याद कर लिया तो एक नंबर या एक क्वेश्चन दो नंबर का पक्का हो गया आपका, ये आप ध्यान रखें। और देखो नेगेटिव मार्किंग से जब आप डील करेंगे ना तो इस तरह के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। अभी कंडक्टर का exam जिन्होंने दिया है ना उनको पता चला होगा कि नेगेटिव मार्किंग किस तरह से एकदम से नंबरों को नीचे ले जाती है। अस्सी अस्सी में से ना नंबर पचास साठ भी हो जाते हैं जब जब नंबर क्वेश्चन ज़्यादा गलत हो जाए, नेगेटिव मार्किंग से डील करना ना आता हो। तो आप पीजीटी PAPER 1 में अगर तैयारी कर रहे हैं ना तो पीजीटी PAPER 1 की टेस्ट सीरीज़ को आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज़ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है। टेस्ट आपको प्रॉपर वे में मिलेंगे, वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। बार बार प्रैक्टिस करेंगे ना चीज़ों को तो आपको इंप्रूवमेंट लगेगी। और नेगेटिव मार्किंग से कैसे डील करना है ना ये आप सीख जाएंगे कि कितने क्वेश्चन आपको करने हैं कितने नहीं करने। अगर पेपर में ही जाकर एक्सपेरिमेंट ही पेपर में जाके हुआ तो फिर मज़ा नहीं है। पहले अगर आपने एक्सपेरिमेंट किए होंगे टेस्ट सीरीज़ के थ्रू तो आपको पता चल जाएगा कितने क्वेश्चन आपको करने हैं, किस तरह से करने हैं, किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, तो वो आपने चीज़ें ध्यान रखनी है। तो लिंक नीचे दिया गया है पीजीटी PAPER 1 की टेस्ट सीरीज़ का, वहाँ से अवेल कर लें। आप, आप हमें डायरेक्टली मेल भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखें जी हमारे पास क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं World Cancer Day every year observed on. तो बोलते हैं कि विश्व कैंसर दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, परंतु कब मनाया जाता है, ये क्यों गिरिराज पत्रिका में आया।
तो राज्यपाल जो था वो लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे थे, उन्होंने कहा कि कैंसर के प्रति जो है वो जागरूक होना चाहिए, इसके प्रति जागरूकता फैलानी चाहिए, तभी ये चर्चा में आए। तो मैंने यहाँ से क्वेश्चन के रूप में डिस्कस करने की कोशिश की आपके साथ, ताकि आपको क्वेश्चन भी पता हो। देखो, कैंसर डे मनाया जाता है फरवरी के महीने में और चार फरवरी को जो है ये कैंसर डे मनाया जाता है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। चार फरवरी को ये कैंसर डे मनाया जाता है। और साथ में ध्यान रखना है कि हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल प्रेजेंट टाइम में कौन है, तो राज्यपाल राज्यपाल हैं हिमाचल प्रदेश के प्रदेश के शिव प्रताप शुक्ल जी, उनका नाम ध्यान रखना है। ऑन्कोलॉजी किसको कहते हैं? ऑन्कोलॉजी कहा जाता है स्टडी ऑफ कैंसर को। स्टडी ऑफ कैंसर को क्या कहते हैं? स्टडी ऑफ कैंसर को ऑन्कोलॉजी जो है वो कहते हैं। तो ऑन्कोलॉजी का क्वेश्चन हमने पहले भी बहुत बार डिस्कस किया है, आज फिर से डिस्कस हो गया। तो ये चीज़ें आपने यहाँ से नोट करनी है। यहाँ से क्वेश्चन को थोड़ा सा मोड़ते हैं और डब्ल्यू एच ओ की ओर ले जाते हैं। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी? बार बार ये क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं, भूल जाते हैं। 1948 जो है वो सही आंसर है, स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर स्थित है, ये आपने ध्यान रखना है। इसकी स्थापना कब हुई, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है, ये दो पॉइंट बने यहाँ से। ठीक है। तो इंपॉर्टेंट डेज की जब भी बात आती है तो दिसंबर महीना भी चला है। दिसंबर महीने में वर्ल्ड एड्स डे मनाया जाता है। दिसंबर महीने में जो है वो, वो नेवी डे भी मनाया जाता है, चार दिसंबर को ये मनाया जाता है। आर्म्ड फोर्सेस का जो फ्लैग डे है ना वो भी दिसंबर में मनाया जाता है, सात दिसंबर को ये मनाया जाता है। दस दिसंबर का डे इंपॉर्टेंट होता है, इस दिन जो है वो ह्यूमन राइट डे जो है वो मनाया जाता है। तो पहली से लेकर दस दिसंबर तक के ये इंपॉर्टेंट डे आपने ध्यान रखने। बाकी के डे आने वाले दिनों में हम डिस्कस करते रहेंगे कि राष्ट्र पत्रिका में ही। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं वाटर पोलो के पक, वाटर पोलो में एक पक्ष में कितने खिलाड़ियों की संख्या होती है? वाटर पोलो एक गेम है और इसमें एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? एक पक्ष में सात खिलाड़ी जो हैं वो होते हैं। कितने खिलाड़ी होते हैं? सात खिलाड़ी होते हैं, ये आपने ध्यान रखना है। सेवन प्लेयर्स होते हैं। इसी तरह अगर आपको ध्यान हो तो हमने पहले कबड्डी भी पढ़ा था। कबड्डी में कितने प्लेयर होते हैं एक साइड में? सात प्लेयर वहाँ पर भी होते हैं, तो वो भी क्वेश्चन हम पढ़ चुके हैं। तो कबड्डी का भी हो गया, वाटर पोलो का भी हो गया, दोनों को रिलेट करेंगे और दोनों के दोनों जो है वो याद भी रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं। बोलते हैं मड़ई, मड़ई जो है वो किस राज्य की आदिवासी आदिवासी त्यौहार है? तो मड़ई जो है वो छत्तीसगढ़ का एक आदिवासी त्यौहार है, ये आपने ध्यान रखना है। अभी हमने पढ़ा था कि यूनेस्को की जो कल्चरल इन, इन जो इंटेंजिबल साइट्स है ना, उनमें जो है वो गरबा को एंटर किया गया है। तो गरबा कहाँ पर परफॉर्म किया जाता है? गुजरात में परफॉर्म किया जाता है। और यूनेस्को ने जो है इसको अपने इंटेंजिबल कल्चरल साइट्स में जो है वो ऐड किया है। तो गरबा इस तरह से रिलेट करें और मड़ई छत्तीसगढ़ का हो गया। अगले क्वेश्चन में पूछते हैं, बोलते हैं अरब सागर में अक्टूबर 2023 में आए किस साइक्लोन ने जो है वो तटीय क्षेत्रों में नुकसान पहुंचाया? तो अक्टूबर 2023 में एक साइक्लोन आया था जिसने तटीय क्षेत्र जो कोस्टल एरिया थे वहां पर जो था वो नुकसान पहुंचाया था। उसका नाम था साइक्लोन तेज। साइक्लोन तेज करके जो था वो उसका नाम था, तो वो नाम भी आपने ध्यान रखना है। साइक्लोन्स का सिनेरियो देखेंगे तो ALLIED SERVICES में पूछ ले जाते हैं, एच में पूछ ले जाते हैं, ये ध्यान रखना है। ALLIED SERVICES की TEST SERIES अगर प्रैक्टिस करनी है तो उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है। कैबिनेट ने तो अप्रूव कर दी हैं पोस्टें, आप अभी से तैयार हो जाइए और ALLIED SERVICES के लिए जब तक पोस्टें आती हैं तब तक आप पूरी तरह से तैयार होंगे। बस एक रिवीजन करना होगा दो तीन महीनों का, और आप फाइनली जो है सिलेक्शन के लिए तैयार रहेंगे। तो कर सकते हैं टेस्ट प्रैक्टिस अगर तैयारी कर रहे हैं, उससे अच्छी अपॉर्चुनिटी नहीं मिल सकती। क्वेश्चन देखें जी, हमने लास्ट एडिशन में डिस्कस किया था गिरिराज पत्रिका की। क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहूँगा। बोलते हैं the Indian Army inaugurates its first vertical wind tunnel at. तो भारतीय सेना के द्वारा जो अपनी पहली वर्टिकल विंड टनल जो है उद्घाटन किया गया है, इसका कहाँ पर किया गया है? कमेंट करके आपने जल्दी से बताना है इसका आंसर कि कहाँ पर इस टनल का उद्घाटन किया गया है। TELEGRAM पर पीडीएफ मिल जाएगी, इस एडिशन की जो प्रीवियस है आने वाले की भी मिल जाएगी, जो अभी डिस्कस कर रहे हैं उसकी भी मिल जाएगी। TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one करके सर्च करना, यहाँ पर आपको पीडीएफ्स मिल जाएंगी, टेस्ट टेस्ट सीरीज़ के लिंक मिल जाएंगे, हर एक चीज़ मिल जाएगी जो आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.